इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. डेजटेम टेबलेट को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है. डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी. डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें. अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. अपनी हिल्थके टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं. सबसे सामाने साइड इफेक्ट में चली आना डायरिया दस्त मूह में सूखापन, उल्टी, त्वचा पर रैश, फ्लू जैसे लक्षन, ठकान और सिर दर्ध हैं. इन म जब तक आप यह न जान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं. तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक फोकस की आवश्यक्ता होती है. यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपको अधिक नींद आ सकती है. सेल जब तक आपको अपने डौक्टर को सूचित करना महत्व पूर्ण है. अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारन की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं, तो भी आपको अपने डौक्टर को बताना चाहिए. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.